Hello friends, welcome to RC-INFO। मेरा नाम रीता चौधरी है। ये kidney transplant mcqs का सेकंड पार्ट है और uh, देर ना करते हुए आज इसको शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, what happens to your body if you donate a kidney. मतलब अगर आप kidney, uh, कोई भी पर्सन अगर अपनी kidney को डोनेट करता है किसी अदर पर्सन को तो उसके साथ क्या हो सकता है। Kidney dollar, uh, kidney donor feel weakness, मतलब जो kidney डोनेट करने वाला है उसको वीकनेस फील होगी, कमज़ोरी फील होगी, या वो एक्सपीरियंस कर सकता है ट्वेंटी से थर्टी परसेंट, या फिर उसको ऐसा फील होगा कि उसके जो kidney के फंक्शन है वो ट्वेंटी से थर्टी परसेंट क्या हो गए, कम हो गए। या नेक्स्ट है सी वाला कि जो रिमेनिंग kidney, मतलब एक तो उसने दे दी, जो रिमेनिंग kidney बची है एक, उसके ऊपर लोड ज़्यादा आ गया है और वो दोनों kidney का काम कर रही है, जिससे हाइपर फिल्ट्रेशन हो रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा फिल्ट्रेशन की, आ, बढ़ गया है, ठीक है। तो इसमें जो आंसर होगा वो क्या होगा, ऑल ऑफ द एबव होगा, ऑल ऑफ द एबव होगा। क्यों? क्योंकि जो kidney डोनर है वो वीकनेस भी फील करेगा, उसको ये भी एक्सपीरियंस होगा कि उसकी kidney का काम जो है ट्वेंटी से थर्टी परसेंट लेस हो गया है और सिंपल एक kidney निकल गई है, पहले दो किडनियाँ बराबर बराबर काम करती थी, अब क्या है, अब एक ही kidney है तो एक ही kidney को दोनों का काम करना पड़ेगा, इसलिए इसका आंसर होगा all of the above. Next question है कि which juice influence the absorption of immunosuppressive agent, मतलब जो kidney transplant के बाद में पेशेंट को इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट, अ, ड्रग्स दी जाती हैं उनके असर को, इम्यूनोसप्रेशन क्या है, मेनली जो है ये क्या है, स्टीरॉयड ड्रग्स हैं, इनके असर को थोड़ा कम करने के लिए कौन सा, अ, कौन सा जूस जो है वो काम करेगा इनके असर को कम करने के लिए, मतलब मोटापा थोड़ा कम करने के लिए, क्योंकि स्टीरॉइड्स मोटापा बढ़ाती हैं, तो इनके असर को कम करने के लिए grapefruit juice means C जो है ये इसका सही आंसर होगा। ग्रेप फ्रूट जूस जो है इम्यूनोसप्रेशन एजेंट्स के जो फंक्शन है, एब्जॉर्प्शन है, उसको क्या करता है, थोड़ा सा, अ, अ, इन्फ्लुएंस करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how many types of kidney transplant, कितने तरह के kidney transplant होते हैं। तो देखिए kidney transplant कितने तरह के होते हैं, दो तरह के। अब दो तरह के कौन से, एक तो वो होता है कि कैडेवर से, कैडेवर कौन होता है, अगर कोई इंसान मर जाता है तो उसकी kidney को हम जीवित इंसान के, अ, अंदर डाल देते हैं, मतलब कोई इंसान मर गया तो उसकी kidney को निकाला और जो लिविंग, अ, रेसिपिएंट है उसकी बॉडी में लगा देंगे। तो अगर हम किसी मरे हुए से kidney ट्रांस, मरे हुए से kidney ले रहे हैं तो इसको बोलते हैं, अ, डिसीज डोनर kidney transplant. दूसरा क्या है, आपके घर में से या कोई हस्बैंड है उसकी पत्नी ने दे दिया, या कोई भी ज-, मतलब इंसान है जिस जो कि जिंदा है और वो अपनी kidney को डोनेट कर रहा है तो इस kidney transplant को क्या बोलेंगे, लिविंग डोनर kidney transplant. तो दो तरह का kidney transplant होता है, तो इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बोथ बी एंड सी, मतलब टू टाइप्स का होता है kidney transplant. पहला कौन सा, डिसीज डोनर kidney transplant, दूसरा living donor kidney transplant. Next आता है hyperkalaemia is associated with which of the following immunosuppressant medication. Hyperkalaemia किससे एसोसिएटेड है, मतलब अब ये पूछना क्या जा रहा है कि हाइपरकैलेमिया, अब जैसे इम्यूनोसप्रेसेंट एजेंट चलते ही है, मतलब ड्रग्स चलती हैं, अब उससे क्या होता है, थोड़ा बहुत पोटेशियम भी बढ़ता है, ठीक है। अब इसके पोटेशियम ना बढ़े, इसको, इस असर को ख़त्म करने के लिए मोस्टली डॉक्टर कौन सी ड्रग्स देते हैं, तो वो क्या है, सीरोलिमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is most regarding renal transplant, मतलब कौन सी, इनमें से कौन सा renal transplant के लिए सही आप बोलेंगे कि अगर किसी पेशेंट का renal transplant हो जाए तो सही मायने में उसके साथ क्या होता है renal transplant के बाद, तो इसका जो आंसर है सी होगा, क्योंकि renal transplant के बाद में जो उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ है, मतलब लाइफ जीने का तरीका जो होता है वो क्वालिटी वाला हो जाता है, मतलब उसको लिमिट में ही खाना है, लिमिट में ही दौड़ भाग करनी है, लिमिट में ही उसको सारी चीज़ें लेनी है, तो क्या होता है, इम्प्रूव हो जाता है, उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ जो होती है वो क्या हो जाती है, इम्प्रूव्ड हो जाती है, ठीक है। अब आगे ये सारे mcqs नहीं है, लेकिन kidney transplant पेशेंट से रिलेटेड गोल्डन फैक्ट्स हैं, ठीक है। तो सबसे पहला इसमें आया है जो कि मैंने गूगल वगैरह से ही लिया है, जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है कि which country is best for the kidney transplant, कौन सी कंट्री kidney transplant के लिए बेस्ट है। जैसे यूनाइटेड स्टेट नंबर वन पे आती है kidney transplant के लिए, next France and Spain second position पे है, जर्मनी थर्ड पोजीशन पे है, जापान इटली फोर्थ पोजीशन पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है can female receive, sorry can a male receive female kidney, क्या कोई मेल जो है वो फीमेल की kidney को रिसीव कर सकता है? हाँ कर सकता है, लेकिन बहुत ही रेयर सिचुएशन में। जनरली डॉक्टर्स जो होते हैं मेल को फीमेल की kidney के लिए नहीं बोलते कि हाँ भाई कोई मेल हो और वो फी, फीमेल की kidney उसको लगाई जाए, लेकिन जब उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो दैट सिचुएशन में मेल जो है वो फीमेल की kidney को ले सकता है transplant में। अब एक एक क्वेश्चन ये आ रहा है कि a patient was given immunosuppressant therapy after kidney transplantation. अब इम्यूनो जो सप्रेसेंट थेरेपी है ये मैंने बताया कि kidney transplant के बाद दी ही जाती है, जिससे कि हमारा इम्यून सिस्टम ठीक रहे और kidney, ये क्या करते हैं, ये kidney transplant हमारा रिजेक्शन में ना जाए या कोई रिजेक्शन के मोड पे ना जाए, तो दैट सिचुएशन में ये हेल्प करते हैं। तो क्या होता है कि अगर किसी पेशेंट को ये इम्यूनोसप्रेशन ड्रग्स दी जा रही हैं और उसके बावजूद भी ही died week after a therapy, मतलब थेरेपी स्टार्ट होने के एक हफ्ते बाद ही वो पेशेंट मर जाता है। तो ऐसा क्या हुआ होगा उसके साथ जो कि वो मर गया, क्योंकि उसको इम्यूनोसप्रेशन ड्रग्स भी चल रही हैं, तो फिर ऐसा क्या हुआ होगा? तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा क्या, रिजेक्शन इन इन्फेक्शन। या तो transplant के बाद kidney रिजेक्शन में चली गई हो या क्या हो, kidney में इन्फेक्शन हो गया हो। तो दोनों ही इसके आंसर हैं। तो इसका जो आंसर आएगा सी आएगा, all of the above. Next आता है कि which of the following is T cell mediated. अब टी सेल मेडिएटेड में क्या होता है कि ये भी एक तरीके से इम्यून सिस्टम को ठीक करती हैं। तो ये कह रहा है कि कौन सा इनमें से टी सेल मेडिएटेड होगा। तो देखिए एक्यूट रिजेक्शन जो होता है, मतलब थोड़ा बहुत जो रिजेक्शन होगा, एक तो होता है क्रोनिक, मतलब अब कुछ नहीं हो सकता उसका। एक्यूट का क्या होगा कि वो रिवर्स हो सकता है, पहले वाली सिचुएशन में जा सकता है, ठीक है। तो that situation को, एक्यूट रिजेक्शन को किससे, कौन सी मेडिसिन के द्वारा, मतलब या कौन सी थेरेपी के द्वारा वापस लाया जाता है, तो वो क्या है, टी सेल मेडिएटेड को, T cell mediated acute rejection में वर्क करती हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है a patient had a successful renal transplant and in year he had routine checkup that reveal progressive high serum creatinine levels, what could be that, uh, that be an indication of. मतलब क्या है, एक पेशेंट है जिसको कि एक मतलब एक साल से ज़्यादा हो गया और वो रूटीन चेकअप के लिए जा रहा है, लेकिन आ, उसका सीरम क्रिएटिनिन लेवल जो है वो क्या हो रहा है, वो हाई जा रहा है। तो that situation को क्या बोलेंगे, तो वो क्या होगा, एक्यूट रिजेक्शन, मतलब नॉर्मल kidney में आ, kidney जो है रिजेक्ट हो रही है। अब इसमें क्या होगा, अब इसमें अगर कोई भी डॉक्टर अगर अच्छा होगा तो वो उसको मेडिसिन वगैरह दे के या उसको डाइट वगैरह उसकी इम्प्रूव करके उसको नॉर्मल kidney में भेज सकता है। मतलब जैसी kidney उसकी पहले वर्क कर रही थी वैसी kidney उसकी दोबारा से वर्क कर सकती है। तो ये क्या कहलाएगा, एक्यूट रिजेक्शन। मतलब उसको एक साल से ज़्यादा हो गया, वो रूटीन चेकअप पे जा रहा है लेकिन थोड़ा बहुत क्रिएटिनिन उसका हाई जा रहा है, तो that situation में डॉक्टर उसको सही ट्रीटमेंट देके दोबारा से नॉर्मल kidney वाली सिचुएशन में ला सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, can you live a normal life after kidney transplant. क्या आप, आप kidney transplant के बाद में एक नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं? तो ये कह रहा है कि a successful kidney transplant may allow you to live kind of life you were living before you got kidney disease. After transplant health and energy should improve. Study say that people transplant live longer than those who remains on dialysis. अब ये कह रहा है कि हाँ आप जी सकते हैं, लेकिन अगर आप अपने लाइफ क्वालिटी को इम्प्रूव रखेंगे, जो डॉक्टर ने आपको मेडिसिन बताई है, जो डाइटिशियन ने चार्ट बताया है उसको फॉलो करेंगे, तो आप dialysis पेशेंट, जो पर्सन, जो पेशेंट dialysis पे रहते हैं उनसे ज़्यादा लाइफ को आप सर्वाइव कर सकते हैं kidney transplant के बाद।
नेक्स्ट आता है, ये देखिए, ये मैंने ये ऐसे दे रखा है कि जो एंड स्टेज, जब हमारी kidney बिल्कुल फेल हो रही होती है दैट टाइम जीएफआर क्या होता है, 15 एम एल पर मिनट रहता है। Kidney की सेकंड सीकेडी स्टेज 4 में जीएफआर 15 से 29 एम एल पर मिनट होता है। इसका मैं जीएफआर का एक चार्ट अलग से मैं आपको बता के दे दूंगी, ये मैंने नॉर्मल दिया है आपको। अब क्या है, vaccination for kidney transplant patient, मतलब kidney transplant पेशेंट को कौन से वैक्सीनेशन कराने चाहिए, कब कराने चाहिए, ये मैंने यहाँ पे बताया है। जैसे इन्फ्लुएंजा, फ्लू वगैरह के लिए उसको एक डोज लेनी चाहिए पूरे साल में। अब आता है हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी, इसमें क्या होता है, पेट पे कुछ फुंसी टाइप की रह जाती हैं, तो इसकी 1 से 3 डोज लेनी चाहिए साल में। नेक्स्ट आता है हेपेटाइटिस ए, हेपेटाइटिस ए की 2 डोज लेनी चाहिए ईयर में। हेपेटाइटिस बी की 3 डोज लेनी चाहिए फुल्ली ईयर में। Tetanus, diphtheria, acellular pruritus, pruritus means खुजली वगैरह, और क्या टिटनेस की कितनी डोज, 1 टाइम डोज लेनी चाहिए डिप्थीरिया की, ठीक है। और फिर क्या है, बूस्टर डोज लेनी चाहिए, एक बार डोज लेनी चाहिए, उसके बाद 10 साल में एक बार बूस्टर डोज लेनी चाहिए। फिर आता है ह्यूमन पेपिलो वायरस, अब इसकी डोज कितनी होनी चाहिए, 3 डोज लेनी चाहिए। फीमेल किन लोगों को लेनी चाहिए, वो फीमेल जिनकी एज 26 से ऊपर है उनको 3 डोज लेनी चाहिए, और मेल जिनकी एज 21 से ऊपर है, ठीक है। अब मेनिनजाइटिस, मेनिनजाइटिस सर की डिजीज़ है। मेनिनजाइटिस में क्या होता है, इसकी आपको 1 से मोर डोज लेनी चाहिए, वो भी डॉक्टर की अगर नीडेड है तो। अगर आपका डॉक्टर बोलता है या आपको, आपको खुद नहीं लगाना है, डॉक्टर बोलेगा तभी आपको लेनी है, ठीक है। और ह्यूमन पेपिलोमा वायरस में क्या होता है, कभी-कभी आपने पेशेंट देखे होंगे उनको ऐसे फपोले टाइप के पड़ जाते हैं, ठीक है, तो ये उससे रिलेटेड है। निमोनिया, निमोनिया में, निमोनिया अगर ऐसे आपको तो फील नहीं होगा, लेकिन अगर आपके डॉक्टर बोलते हैं तभी आप लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे। अब ये वैक्सीनेशन रिकमेंड, रिकमेंडेड है for adult with kidney disease, मतलब अगर आपका ट्रांसप्लांट नहीं हुआ है लेकिन अगर आपको kidney डिजीज़ है या क्रोनिक रीनल फेलियर में है तो दैट सिचुएशन में आपको कुछ मतलब वैक्सीनेशन लेने चाहिए, जैसे फ्लू इन्फ्लुएंजा का लेना चाहिए 1 डोज एवरी ईयर, ठीक है। हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा का आपको 1 से 3 dose every year, hepatitis A की 2 dose every year, hepatitis B की 3 डोज एवरी ईयर, ठीक है। अब क्या है, हर्पिस जोस्टर सिंगलिन्स, ठीक है, ये क्या होता है, दांत, दांत खाज खुजली सुना होगा, ठीक है, उसकी आपको डोज लेनी चाहिए एक डोज, एज 60 एंड ओल्डर हैं तो, ठीक है।
इससे अगर आप सिक्सटी एज कवर नहीं किए हुए हैं और ओल्डर नहीं है तब आपको इसको लेने की ज़रूरत नहीं है। पर्सन ऑन और क्या है, person on immunosuppression therapy should not receive signal. अब क्या है, अगर कोई पर्सन इम्यूनोसप्रेशन मेडिकेशन पे चल रहा है तो वो भी इस डोज को नहीं लेगा। ह्यूमनोपेपिलो वायरस की डिजीज, ह्यूमनोपेपिलोमा वायरस, इसकी तीन डोज लेनी है पहले की तरह से। अगर कोई फीमेल है, अगर वो ट्वेंटी सिक्स से ऊपर है तो वो लेगी इस ह्यूमन पेपिलो वायरस की एच पी वी की वैक्सीनेशन, अदरवाइज़ नहीं लेगी। और अगर कोई मेल ट्वेंटी वन से ऊपर है तब वो H P, H P V का वैक्सीनेशन लेगा, अदरवाइज़ नहीं लेगा। मेनिनजाइटिस वही अगर लगेगा डॉक्टर को तो वो देगा वन और मोर डोज आपको, अदरवाइज़ तो नहीं देंगे। मिसेलिस मम्स रुबेला, ठीक है, इसकी वन से टू डोज होगी। इफ़ यू वर बॉर्न, अगर आप नाइनटीन फिफ्टी सेवन से पहले, इफ़ यू, अगर आप नाइनटीन फिफ्टी सेवन या आफ्टर हैव नॉट गोट, अगर आपने पहले या बाद में, अगर आप पैदा हुए नाइनटीन फिफ्टी सेवन से पहले या बाद में और आपने वैक्सीनेशन नहीं कराया, दैट सिचुएशन में ही आपको ये एम एम आर का वैक्सीनेशन लेना है। निमोनिया डॉक्टर ही आपको बताएगा, अगर उसको लगेगा तभी आपको ये लेना है इसका वैक्सीनेशन, अदरवाइज़ नहीं लेना है। टिटनेस, डिप्थेरिया, प्रूराइटिस, इनका वन टाइम डोज लेनी है और वही दस साल में एक बूस्टर डोज लेनी है। चिकन पॉक्स, चिकन पॉक्स की आपको वन से थ्री डोज लेनी है, लेकिन kidney transplant पेशेंट में चिकन पॉक्स वगैरह की डोज नहीं लेनी होती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है, अब यहाँ पे मैंने बता दिया है आपको कि इन्फ्लुएंजा वैक्सीनेशन ईच ईयर, मतलब ईच ईयर लेना होता है, या थोड़ा-थोड़ा वैक्सीनेशन के बारे में बताया कि इन्फ्लुएंजा वैक्सीनेशन किस में काम आता है। सीजनल फ्लू के लिए हम इन्फ्लुएंजा वैक्सीनेशन को लेते हैं, क्योंकि वो भी कब, एवरी साल, every year. T D A P vaccination जो होता है, ये टी डेप वैक्सीनेशन जो होता है, ये हमें किससे प्रोटेक्ट करता है, टिटनेस से, डिप्थीरिया से और हुपिंग कफ से। निमोन न्यूमोकोकल वैक्सीन जो होता है ये हमें डॉक्टर बोलेगा तभी लेना है, लेकिन ये हमें प्रोटेक्ट किससे करता है, निमोनिया से, और सी, सीरियस अगर निमोनिया न्यूमोकोकल डिजीज़ हो जाती है तो उससे। हेपेटाइटिस बी वैक्सीन हमें हेपेटाइटिस बी से, जोस्टर वैक्सीन हमें सिग्नल दांत खाज खुजली वगैरह जो हो जाते हैं अगर कोई पर्सन पचास या साठ साल से ऊपर है या ओल्ड है, ठीक है। एच पी वी वैक्सीन जो होता है ये प्रोटेक्ट करता है हमें कैंसर से, जेनिटल वार्ट से, ठीक है, ह्यूमनोपेपुलर पेपिलोमा वायरस से, ये सारा आप पढ़ सकते हैं और मैंने इसमें दिया हुआ भी है कौन कौन सी एज है, ऊपर भी बताया है। एम एम आर वैक्सीन का मैंने बता ही दिया कि मेस, मेस, मिसेल्स, मम्स, रुबेला, और वही कि अगर आप अगर आप पैदा हुए थे नाइनटीन फिफ्टी सेवन में पहले या बाद में, तो और अगर आपने क्या नहीं लिया है, ये एम एम आर का वैक्सीन नहीं लिया है तो। अब ये आता है वेरिसेला वैक्सीन, प्रोटेक्ट करता है ये चिकन पॉक्स से, ठीक है। अगर आप पैदा हुए हैं 1980 में या उसके बाद, तो दैट सिचुएशन में आपको चिकन पॉक्स वैक्सीन लेनी है अगर आपने बचपन में नहीं ली है तो, ठीक है। तो ये था पूरा kidney transplant वालों के लिए। और अगर कहीं कुछ रह गया है तो आप प्लीज़ मुझे बता सकते हैं। और ये सेशन आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगे तो please like share and comments ज़रूर करिएगा। Thank you.